सलमान खान और शाहरुख खान धान पीट रहे होते हैं। वहां पर खड़े राजपाल उन्हें खूब चिढ़ाते हैं। वह कहते हैं, बेचारे गरीब के पास कपड़े भी नहीं है, मेरे पास देखो मैं कितना अमीर हूँ। सलमान खान और शाहरुख खान बहुत गुस्सा होते हैं। तुरंत सलमान चौंक जाते हैं क्योंकि उन्हें मालिक की जेब में बहुत सारे पैसे दिखाई देते हैं। सलमान शाहरुख से कहते हैं, जाओ मालिक के पैसे चुरा लाओ। वह खुश होकर आगे आते हैं। शाहरुख चुपके से अक्षय की जेब से पैसे निकाल लेते हैं और वहां से चले जाते हैं। शाहरुख सलमान के पास आते हैं। सलमान खान उन पैसों में से छह सौ रुपए निकालकर शाहरुख से कहते हैं, जाओ इस पैसे को राजपलवा की जेब में रख दो। शाहरुख खान पैसे लेकर आगे आते हैं और चुपके से राजपाल की जेब में रख देते हैं और बचा हुआ पैसा वही पराली में छिपा देते हैं। सलमान खुश होकर कहते हैं, अब इस राजपलवा को पता चलेगा। दूसरी तरफ अक्षय कुमार खड़े होते हैं। उन्हें फील होता है कि उनके जेब में पैसे नहीं है। वह उन दोनों पर बहुत तेज गुस्सा होते हैं। वह आगे आकर दोनों लोगों से कहते हैं, बता दो मेरा पैसा किसने चुराया, वरना ठीक नहीं होगा। दोनों लोग खड़े होकर अपना जेब दिखाकर कहते हैं, साहब हमने पैसे को नहीं चुराया है। अक्षय कुमार कहते हैं, फिर किसने चुराया? दोनों लोग राजपाल की तरफ इशारा करते हुए कहते हैं, शायद राजपलवा ने चुराया हो। अक्षय देखते हैं राजपाल की जेब में पैसे होते हैं। वह बहुत तेज गुस्सा होते हैं। अक्षय कुमार आकर राजपाल को खड़ा करते हैं। राजपाल कहते हैं, क्या हुआ भाई? अक्षय कुमार कहते हैं, तुमने मेरे जेब से पैसे क्यों चुराए? राजपाल खूब तेज रोने लगते हैं और कहते हैं, भाई साहब मैंने नहीं चुराया। इधर सलमान खान और शाहरुख खान उन्हें खूब चिढ़ाते हैं। अक्षय राजपाल को उठाकर घर के बाहर फेंक देते हैं। इधर सलमान और शाहरुख पराली से पैसे निकालकर खुशी से खूब तेज नाचते हैं।